नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Share Market में। बात करेंगे CAMS की। quarter टू के रिजल्ट आ चुके हैं, कैसे रहे रिजल्ट जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं डिविडेंड की। तो कंपनी ने यहाँ पर डिविडेंड की बात की है। The board has approval the payment of an interim dividend of rupees nine point fifty. तो नौ रुपये पचास पैसे का आपको पर शेयर के पीछे डिविडेंड दे रही है। तो कंपनी काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा काम कर रही है कि एक अच्छा यहाँ पर आपको डिविडेंड देखने के लिए मिल रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर बात करते हैं board has approval and investment of 3.2 crore in equity share of its wholly owned subsidiary CAMS financial information. तो डेफिनेटली ये भी एक अच्छी न्यूज़ है। तो यहाँ से हम आइडिया लगा सकते हैं कि कंपनी के जो रिजल्ट हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे आए हैं। देन बात करते हैं कंपनी के स्टैंड अलोन के जो रिजल्ट हैं उनके बारे में कि रिजल्ट कैसे रहे। तो वीडियो को अच्छे से देखिएगा और वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना भी बिल्कुल मत भूलेगा। सबसे पहले बात करेंगे एसेट्स के बारे में। तो कंपनी के जो एसेट्स हैं वो हुए हैं, टोटल एसेट्स की बात करते हैं ताकि थोड़ा सा ज़रा आइडिया हो जाए। तो तकरीबन सबसे पहले चीज़ बताऊं कि जो, जो ये जो नंबर हैं ये इन लाख में है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा ताकि आगे जाकर आपको कन्फ्यूज़न ना हो। तो जो एसेट्स हैं वो हैं eighty six thousand two hundred seventeen lakh के, जो कि पिछले क्वार्टर में थे seventy seven thousand seven hundred sixty two lakh के। तो कंपनी ने डेफिनेटली एक अच्छा जंप हमें दिखाया हुआ है, अपने क्वार्टर में एक अच्छे खासे एसेट्स भी जमा किए हैं। देन अगर बात करते हैं स्टैंड अलोन की, तो कंपनी का जो रेवेन्यू है वो निकल के आ रहा है twenty one thousand eight hundred seventy six lakh, जो कि पिछले क्वार्टर में था twenty two thousand one hundred seventy eight lakh और पिछले ईयर में था seventeen thousand eight hundred three lakh. तो डेफिनेटली कंपनी ने अच्छा जंप हमें दिखाया हुआ है। देन अगर बात करते हैं हम यहाँ पर एक्सपेंस के बारे में, तो thirteen thousand two hundred seven lakh का कंपनी का एक्सपेंस हुए, जो कि पिछले क्वार्टर में eleven thousand eight hundred forty three के थे। तो ये थोड़ी सी चीज़ ख़राब करेगी क्योंकि कंपनी के एक्सपेंस यहाँ पर इंक्रीज़ हुए हैं और सबसे जो एक्सपेंस है वो इंक्रीज़ हुए हैं एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस। तो डेफिनेटली ये भी थोड़ा सा एक इशू रहेगा। देन बात करते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स, तो eight thousand six hundred sixty eight crore का सॉरी लाख का कंपनी को प्रॉफिट हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में था, जो कि पिछले क्वार्टर में था ten thousand three hundred thirty five lakh. तो डेफिनेटली कंपनी के एक्सपेंस भी यहाँ पर प्रॉफिट जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है पिछले क्वार्टर के मुकाबले, लेकिन अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करें तो कंपनी का जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है वो काफ़ी ज़्यादा है। अब बात करते हैं कंपनी के पास इस टाइम कितना प्रॉफिट निकल के आया है, जो कि निकल के आ रहा है six thousand five hundred twenty four lakh, जो कि पिछले क्वार्टर में था eight thousand three hundred ninety two lakh और पिछले ईयर में था five thousand five hundred twenty one lakh. तो डेफिनेटली कंपनी ने ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो हमें जंप दिखाया है, लेकिन क्वार्टर टू क्वार्टर कंपनी में थोड़ी सी परफॉर्मेंस हमें वीक देखने के लिए मिल रही है। साथ ही साथ एक चीज़ यहाँ पर जानने वाली ये है कि ये जो प्रॉफिट है इसमें यहाँ पर जो कंपनी के एक्सपेंस इंक्रीज हुए हैं उसकी वजह से कम हुआ है, और एक्सपेंस कहाँ पर कम हुए हैं तो कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के ऊपर पैसे खर्च किए हैं, जो कि एक पॉजिटिव साइन भी है कि कंपनी अपने जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए अच्छा काम कर रही है। देन अगर बात करते हैं यहाँ पर ईपीएस की, तो तेरह रुपये छत्तीस पैसे कमा रही है कंपनी एक शेयर के पीछे, जो कि पिछले क्वार्टर में सत्रह रुपये उन्नीस पैसे था और पिछले ईयर में ग्यारह रुपये बत्तीस पैसे था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी की परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। आपको रिजल्ट कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।